हेलो स्टुदेंट्स यस वीडिया मा हामिले क्लास 11 रचुबल मा नियू कोर्श नुशार की कती टोपिक्स अरलाय पॉर्णुशा बन्ने कुरालाय। मा एक्स्प्लेन कर देशू। फिजिक्स को सब्जेक्ट कोड राखी एकोशा फिजिक्स 101 ग्रेट 11 फेरी फिजिक्स 102 ग्रेट 12 टोटल वर्किंग आओर 160 दियेकोशा ग्रेट आओर 5 हो। अब हामिले यां हेर्ना सक्षाँ यो सब्जेक्ट संहा रिलेटेड इंट्रोडक्शन छा। हमरो मेन भुजनु परने हमिले कुरा चाएं यो हो अब ग्रेट 11 रग्रेट 12 मां मेकानिक्स अंदरगत पढ़नु परने कुराहरू केच हन्ता पुरान कुर्स नया कुर्स मां क्या पर्योडतन गर्येकुछ अब तेसले हमिले यां हरना सक्षां फिजिकल क्वांटिटीज रा चैप आफ निरा को अब सցट्स हरू आ राद तेस्टीज रखी नीह घु आ मिने स्टेसरे क्वांस अंदरम YOUR उपह्ले पनीक्स ऑ स्याहरू कांव यहां है और प्प्लिकेंट फिगर को बारा मको अपहर नुसर्दीज को बारा म पहर नुसर् आि ग्र्यों खार। फिजिकल क्वांटिटीज तेस्पची हामिले हेरना सक्षाओं यहाँ प्रोटेश्णल डाइनामिक्स राखिएगुँँषा क्लास्ट वेल मां जसका टॉपिक हरूं यहाँ एशरी छल तेस्टेगरी वेक्टर्स पढ़नुँषा प्राणो तो कोर्स मा पनिए नया कोर्स मा पनिए शव वेक्टर मां डीकम्पोजीशन ओफ एक्टर रिजोलुशन ओफ वेक्टर हरू रोचर ड़ प्रोड़ौक्ट स्केलर प्रोड़क्ट स्चाओं यहाँ हमिले हर ना सक्चों प्रियोडिक मोसें प्लास्ट वेल माँ ज़ अंतिसेगरी काइनेमेटिक्स जुनकी पहले बनी थियो और नया कॉर्स मा पनी राखेगुशा फ्लूड फ्लूड इस्टाटिक्स यहां राखेगुशा सेकेंड थर्ड चैप्टर मा क्लास्टुवल मा कैनेमेटिक्स मामले दिस्प्लेश्मेंट इस्टाटिक्स मा इस्टाटिक्स मा इस्टाटिक्स मा यह सभी कुराहर लाई पॉर्णुशा तेस्टेगरी डायनामिक्स आऊशा डायनामिक्स मा हमिले लिनियर मोमेंटम, इंपल्स, रिलेशन बेट्वेन देम यह सभी कुराहरू चाहां निर निव्टन्स लाख मोसन पनी चाहां देश्पची टर्क को बारे माँचा फ्रिक्षन फ्रिक्षन खियो अब फ्रिक्षन यहां निर कोर्स माद देखाई राचाही ना ना सक्च और को चैप्टर मा होला लेट्स कंटिन्यो तेस्पची और वर्क इनर्जी आन पावर मा हमिले यह सभी कुराहर लाई पढ़नुशा सर्कुलर मोशन सा तेसपची ग्रैविटीशन पुराने कोर्स हो एज़िटीश सा इलास्टिसीटी आम हेर ना सक्चो यहां निर तेसपची हीट अन थर्मोडाइनमिक्स हीट अन टेम्प्रेचर राखिये को से यहां निर नया कोर्स अनुशार केही पार्ट तेसको जिसे गरी तर्मल इग्सपांजेन थर्मोडायनमिक्स को से रादीक लाख बिल माशा यांदिर अमीले कोलम वाइज हेर ना सक्चों नेप साइड को कलम माध एज र कोशर रह्चिकलम मंने फ्लास्टि विल कोश उरी सैरो क् Agrev mat याल वारू पूर्ण सा यह अनिर एअ कर दो कि तेसे गरिए हीट प सी हमिने हे यह ड़ेइढ जादा वेब अप्टिक्स मा मीरोड को भारी मा पर्णु से क्लास 11 मार वेब मोशन को भारी मा पर्णु से क्लास 12 मा नया कॉर्स अनुसार यान इरा हमेर ना सक्षाओं mechanical wave शाद येको class 12 मा refraction at plane surfaces class 11 मा अनी refraction through prism, web in pipes and string class 11 मा class 12 मा अनी lens को बारे मा पढ़नो सा different topics अरू हमी हरना सक्षाँ class 11 रा क्लास 12 मा का सरी राकिये गुशा तेश पची electricity and magnetism मा हमी हरना सक्षाँ class 11 मा electric charges सागा related रह यहा class 12 मा electric circuit सागा related कुराहरू लाई पढ़नो साँ अनी electric fields थर्मो electric effects लाई हमीले class 12 मा अब पढ़नो साँ हमीले screen मा रामदरी हरना सक्षाँ अब तेशे गरी electricity पची हमीले हरना सक्षाँ यहां लेर चाप्टर होले हर दे जानू अब modern physics ने अब modern physics लाई class 11 और 12 मा पोर्शन अरुच्छु आयरा राखिये कुछ नूक्लियर physics class 11 मा राखिये कुछ इलेक्ट्रोन सागा related पार्ट्स लाई साइ class 12 मा राखिये कुछ हमीले पढ़नू परने topic रत्योशंगा related chapter सरु हमी आहरना सक्षाँ तेस अंतरगत के के पढ़नू सा अब ऐसे ही गरी हमीले class 11 और class 12 मा पढ़नू परने topic लाई भुजना सक्षाँ modern physics को maximum part class 12 मा राखिये तेस मादे के ही part class 11 मा राखिये नया कूर्स ले समाइटे को साँ अब यहां तेसलाई हमीले डिटेल तरीका लेहरनू पर्दा content हमीहरना सक्षाँ physical quantities first content भायो physical quantities माहमीले पढ़नू सा यो exercise को unit को नाम होयो काइन्यमेटिक्स मादेक्स मादेक्स हमिए करेना सक्षाँ critical class 12 माा हमें रोटेशनल डाइविक्स माहमें के पर prospects periodic motion मादेक्स yapmış शूक्तिमेखसते के पαरने भोने 個 없어 जो डाइनमिक्स मादेका ल overlap हीर के पाँरे मारी स्टातिक लिए ़िर दाटिक ज्वेयर ma आ हमिले i के के चाप्टर हाट भाज़ भाज़ा द्याफ्य कासी लेवन मा एपार पाउश एंपार क्लासी लेवन मा इन टॅपिक्स भाज भाज़ भाज़ा बरकुलोर मूशन मा भामली सबी पॉड़नु सा तिसे गरी ग्राइबिटेस्च मा हमले रचेज दिफरेंट यूनिट सरू हमें हीरना सक्षां कि इलस्टिशिटी मां हमिले कि परनु आ भन्नेकुराया क्ली एक्सर्साइज यां यूनिट्स लाग क्लीर्ली लेख है अब तेसपची वेवेड़ आप्टिक्स मां तेसे गरें इसला बुजबुजना सकिंच तेसे गरी हमिले modern physics और गिती class 11 मा गरियेकु नया चेंज यही हो modern physics को कही पाट लाई class 11 मा समेटने परियास करियेकु नुकिलियर physics सग class 11 मा तेसको रिमेनिंग पाट हमिले हेर ना सक्षाँ class 12 मा यही हमिले physics मा के कती unit हरु पढ़नों पढ़ने हो भने कुरा बुजियों class 12 मा कस्तो कोर्स भयो अब नया कोर्स अनुसर के पढ़नों सा तिवा में हेर ना सक्षाँ अब यहां नीर प्राक्टिकल को बारे मा लेखे कुछ पहले जस्ते हो 25 मार्स को प्राक्टिकल हुन्थियों अब अब पनी 25 मार्स के प्राक्टिकल हुन्था 75 मार्स को 75 percentage of weightage जुन हो तेसको जाएं एक्स्टर्नल फाइनल एक्जामिनेशन हुन्च अब यह सब प्राक्टिकल मा आमिले परनू परने पॉइंट सरूर हैरना सक्षाँ यह सब प्राक्टिकल एक्टिविटीज मा आमिले participation देखाँनू परने हुन्च प्राक्टिकल एक्प्लिकेशन एक्स्पेरिमेंटल आनिते स्पचिप प्रोजेक्ट वर्क हमें स्क्रीन मा हैरना सक्षाँ आनि यह थेर्टिकल अप्रोच हो कसरी पढ़ने कसरी बुजने आनि एसे ही गरी मिले सिम्प्ली खुजन करता है यहाँ 25 मार्क्ष यहांँ न सक्षाँ या एक्सुर्यमेंट उचाया मार्क्स दीन आनि रAPP यह 16 मार्क्स यहां सोगर दीशा गरी स्थेगरी थ्री मार्क्स यहां यहां प्राइमेस्टर यो चाहें ट्रिमेस्टर एग्जामिनेशन मतलब इस्कुल ले लिने एग्जामिनेशन वाट इभ्यालवेट कसरी गारने बढ़ने कुड़ा शो गरिडाश हुआ हमें हेडर सक्षमें इसलाइस सेंपली पढ़े रभ बुजिन चा नहीं है ना यो आउट मार्क्स ठ्यूर्टिकल जुने एग्जामिनेशन हुँचा तेसको 275 मार्क्स हुआ राथ 25 मार्क्स को प्राक्टिकल हुँचा सबले था बढ़े के कुड़ा हुआ हमें हमिले के कुन टाइं टॉपिक हरू पढ़ने फिजिक्स मा भरने कुड़ा आमिले था पायू होप गट आमिले पढ़नों परने कुड़ा हरू किये के चन फिजिक्स में है वा नाइस टाइम सी यो